नमस्कार सत्यमेव न्यूज में आपका स्वागत और मैं हूँ आपके साथ अंकित माधूर। खबरों की शुरुआत करेंगे लेकिन उससे पहले नजर डाले ते इस वक्त की हेड्लाइन्स मर। गांदी नगर में अमिश्वाह ने किया गांदी नगर से नामंक अंताखिल रोडशो में भी कहा मैं भी हूँ चौकिदार। श्रीनगर में जमुकश्मीर में CRPF काफी लेके नजरी कार में धमागा हाथसे में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं। पीली भीट में बस और कार की टक्कर में पांच लोगों की हुई मौद। पराजसान के साचोर में राजसान इस्ताफना दीवस पर संगोश्टी का आयोजन राश्ट निर्मान में योगदान विशे पर प्रकाश डाला। और अब खबरे विस्तार से। पराजसान आदिनेता पहुँचे थे। इस अफसर पर भाजपा अद्यक्ष अमिशान ने कहा कि गाज गांधी नगर लोकसवाश शेत्र से भाजपा के प्रत्याशी के रूप में नामंकन करने जा रहा हूँ। जो आज 1982 के दिन याद आ रहे है जब वे यहां के एक छोटे से बूत का बूत अध्यक्ष थे। गांधी नेगर से लालकरश्ट ने आडवनी अटल बिहारी बाजपई सांसत रहें। उनका सोभागया है कि भाजपा उन्हें यहीं से सांसत बनाने जा रही है। बाजपा एक विचारधारा की पार्टी है, दीन दयाल के अन्तियोधे के सिदांथ पर आगे बढ़ने वाली पार्टी है, आज देश के सामने सवाल है कि देश को सुरक्षा कौन दे सकता है, देश को सुरक्षा सिर्फ नरेंद्र मोदी और NDA की सरकार दे सकती है। ग्रहमंत्री राजनात सिंग ने मोधी सरकार के तारीप करते हुए कहा कि कॉंग्रेसाज पीम नरेदर मोधी को गाली दे रही है उसके नेतार राहूल गांदी कहते है कि चौकिदार चोर है इसके बाद चार किलोमेटर रोडशो चला इसके बाद जगा जगा अमिशाह का जोर नहीं है दमागा जिस सेंट्रो कार में हुआ उसके पास सुरक्षा बलो का काफिला गुजर रहा था इसे यह प्रश्ट उठ रहा है कि कहीं या तंक की हमला तो नहीं अभी सुरक्षा बलो मामले की जांच में जुट गई है सुरक्षा बलो ने पूरे इलाके को गेर कर मामले की जांच शुरू कर दिये उत्रप्रदेश के पिली भीत में शनीवार को एक कार से ट्यूरिस्ट बस की टक्कर हो गई जिसमें पांच लोगों की मौत हो गई पुलिस अधिशक मनोच सोन करने बदाए कि पिली भीत बरेली राश्टी राजमार्क पर खमरिया पूल के पास गलत दिशा से आ रही एक कार से एक ट्यूरिस्ट बस टक्रा गई जिसके बाद बस और कार सड़क पर पलड़ गई टक्र के बाद कार में आग लग गई हाथसे में कार सवार पांच लोगों की जल कर मौत हो गई पुलिस ने शवोगों को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया है उन्होंने बताया कि बस में करीब 24 यात्री सवाय से जिसमें 6 लोगों को मामूली चोटाई और इलाज के बाद उन्हें घर बेज दिया गया साचोर के चितलवाना पंचाय समीती सबागार में राजस्तान इस्तापना दीवस को लेकर विचार संगोष्टी मतदात जागरुकता और रन फौर राजस्तान रेली का कारिकरम अईजित किया गया कारिकरम के मुख्य अतिती प्रतानचायर रामलाल खिलेरी रहे वहीं चितलवाना विकास समीती के संरक्षन विदर सिंग चोहान इया देख्ष्टा और स्वीप प्रभारी लाडूराम विश्णोई के विशिष्ट अतितिय में कारिकरम संपन हुआ रेली पंचाय समीती परिसर में मुख्य बजार आम चोहटे होते हुए पुन्या पंचाय समीती परिसर में विसर जीत हुई रेली में शिक्षा मतदाता जागरुपता सच्टा संदेश के नारे लगाते हुए आगे बढ़ते रहे कारिकरम को समुदित करते हुए रामलाल ख फिलेरी ने राजस्तान की लोक संस्क्रती, बॉकलिक संस्क्रती और युवाव का राश्ट निर्मान में योगदान का विशे पर प्रकाश टेला। उत्रप्रदेश के संभल में लोक संभा चुनाओं की घोशना हो चुकी है, पहले चरण के मतदान के लिए नामंगन प्रक्रिया भी पूरी हो चुकी है। शेत्र में इस्तित गाव ढाड़ होल में ग्रामिनों ने आरूप लगया है क्यों उनके गाव के मुख्य सड़ग जो कि गाव को हाईवे से जोड़ती है, उस पर दो-दो फुट गहरे गड़े हैं, जिससे राज के समय बाइक से गाव वालों के साथ लूट की काफी घटना गाव में बना स्वास्ते उपकेंद्र पर आज तक किसी भी डॉक्टर या नर्स की तनाती नहीं की गई है, जिसकी वज़े से उपकेंद्र आज तक संचालित नहीं हो पाया है उद्यपुर जिलें में मैदक पदार्तों की धरपकड को लेकर नाकाबंद्री चल रही थी, गोगुंदा हाईवे पर पुलिस के नाकाबंद्र देखकर एक गाड़ी से कुछ दूर पहले से यूटरं लिया यदेखका नाकाबंद्र कर रही पुलिस ने उसे रोकने का प्रियास किया तो संच्धित गाड़ी को उसके चालक ने भगाना शुरू कर दिया इस पर नाकाबंदी कर पुलिस ने उस गाड़ी का पीछा किया इस दोरान संग्दित गाड़ी के चालक ने पुलिस की गाड़ी को कई बार गलफत में डालने का प्रियास किया पीछा करती हुई पुलिस की गाड़ी जैसे ही संग्दित गाड़ी के बिलकुल बराबर में पहुंची तो संग्दित गाड़ी में बैटे एक व्यक्ति ने पुलिस के गाड़ी पर फाइरिंग कर दी गोली पुलिस गाड़ी के दरवाजे को चीरती हुई कॉइस्टेबल के पैर में लगी और वे गंबीर रूप से खायल हो गया फाइरिंग करने के बाद भी संग्दित गाड़ी का चलग गाड़ी भागाता रहा है और पुलिस की गाड़ी ने संग्दित गाड़ी का पीछा करना जारी रखा साथ ही वारलेस की सूचना दी इस पर आगे से आगे नकाबंदी में पुलिस ने संग्धित गाड़ी को चारो तरफ से गेर कर पकड़ लिया संग्धित गाड़ी में बैठा व्यक्ति रतलान के साइबर सैल में तैनाथ एसाई विरेंडरिसिंग निकला और उनके साइबर्यक्ति का नाम डिपक अगरवाल बताया जा रहा है सिरोही जिले का माउंट अबू यू तो अपनी हरी भरी वादियों के लिए मशूर है लेकिन खेलों के लिए भी यह इस्तान अब धीरे धीरे अपने परसिद लेते हुए नजर आ रहा है वहीं आज के कारेकरम की बात करें तो माउंट अबू के पोलो ग्राउंड से आज 50 किलो मिटर की ट्रेन मेराथन का अविजन किया गया जिसको माउंट अबू नगरपाली का अध्यक्षि सुरेश तिंगर अन्य जनपरतिनीदियों और अधिकारियों ने हरी जनडी दिखा कर शुरुआत की यह मेरा थन्द और माउंट अबू के जंगलों से होती हुए अबू रोड के रिशिकेश मंदिर से पुन्य माउंट अबू रोड के पोलो ग्राउंड पर समापन हुई जिसमें आदिवासी इलागे के रहने वाले अरिश कुमार ने परतों इस्तान पर आप्त किया तो वहीं माउंट अबू के अविनाज शुराय दीते इस्तान पर रहे वहीं तरदे इस्तान की बात की जाए तो तीसरे इस्तान पर डूंगरपूर के पपू कटोद ने विजह हासिल की है जुन्युन में इस्ते जीएष्टी की एंटी विजन की टीम ने बड़ी कारवाई करते हुए जीएष्टी में चोरी करते हुए गलत तरीके से पान मसाला लाते हुए एक ट्रक को पकड़ा है जिसमें करीब 28 लाक रुपे का माल है यदि इसमें GST की टीम को चोरी मिलती है तो इतना ही टेक्स वसुलने जाने की उमीद है दरसल इस्टेटी GST के उपायुक्त अंटी विजन सुनील मील के नितरत में आज सुबह भूरा सर और काप बास के पास वहनों की चेकिंग की जा रही थी इसे दुरान मंसी सर से जुन्जुनु की तरफ आते ही एक ट्रक को रुकवाए गया जिसके कागजातों की जाच की गई तो उससे पास दिल्ली सुनोका का इबिल था लेकिन इसके साथ अन्य कागजों में टोल की पर्चिया मिली है जिससे जाहिर हुआ कि वे बिल में मिलने वाली समय सुईदा का लाब लेते हुए ट्रक पान मसाले के कई चकर कर चुका है साथ ही नोका जाने के लिए जुन्जुनु होकर कई रास्ते पहुंच चोगा है वहीं पुश्टाज में चालक ने कबूला कि यह माल जुन्जुनु के लिए लाया गया है जिसके बाद टीम ने इस ट्रक को जब्स कर लिया है एक या दो दिन में इसके अन्य वेरिफिकेशन के बाद उमीद की है कि इस्टेज जेश्टी के एंटिविजन टीम 25 लाग से अधिक रूपियों के पैनलिटी वसुले यह फिलाल एक बड़ी कारवाई के रूप में विबाग ले रहा है टीम में एश्टियो राजकमल विश्णोई और सुमिश शिकावत के अलावा एश्टियो सुनील जानू और अरुन गावडिया भी थे और फिलाल इस गुरेड़े में फिलाल इतना ही देश-परदेश की तमाम कबरों के साथ हमारे साथ दोने रही तक तक लिए आपको ही मच जाए और देखते रही सिर्फ सत्मेब नीच